Hi guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं SOP and POS in digital electronics. So SOP and POS forms, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है digital electronics में। एग्जाम में भी ये क्वेश्चंस आते हैं कि SOP के फॉर्मेट में लिखो, POS के फॉर्मेट में लिखो। तो आज हम इसका पूरा Concept देखेंगे कि SOP and POS होता क्या है और उसका एक Example भी सॉल्व करेंगे। ये बहुत ईजी टॉपिक है, so you should grab this marks in exam. तो इसका फुल फॉर्म क्या है? पहले तो sum of product मतलब SOP and product of sum मतलब POS। किस चीज़ के लिए यूज़ किए जाते हैं? तो ये दोनों कुछ नहीं, ये सिर्फ दो फॉर्म्स हैं, दो वेज है to represent a function, to express a function. Okay, तो फंक्शन मतलब आपको पता होगा कि अगर हमारे पास ए और बी दो वेरिएबल्स है, दो लिटरल्स है, अगर इसके पॉसिबिलिटीज है 0 1 1 0 1 1, ओके, तो मान लो यहाँ पे फंक्शन है 0 1 1 0, मतलब मेरे इस पॉसिबिलिटी पे मेरा फंक्शन 1 है और इस पॉसिबिलिटी पे मेरा फंक्शन 1 है। ओके, इस फंक्शन को, ये जो 0 1 1 0 है, इसको रिप्रेजेंट करना है हमें। तो हम दो तरीके से कर सकते हैं, sum of product और product of sum, SOP and POS। तो समझ में आ गया कि किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है। अब कैसे यूज़ किया जाता है वो देखते हैं। तो SOP मतलब sum of product, आपको नाम से ही समझ में आ जाएगा कि ये प्रोडक्ट्स की सम है। प्रोडक्ट मतलब क्या, जैसे A into B, B into C, A into C, ये है प्रोडक्ट्स। अब आप इनकी सम कर दो तो हो गया sum of products. तो ये है SOP form. Okay, अब ये कब किया जाता है? अब आपके फंक्शन में जहां जहां 1 है वहां वहां SOP form लिखा जाता है। ओके, और POS में इसका उल्टा होता है, जहां जहां F0 होगा वहां वहां POS लिखा जाएगा। और POS आप कैसे लिखोगे? पहले सम करनी है और फिर उनका प्रोडक्ट लिखना है। A plus B, B plus C, ये आपने सम की और फिर आप इन दोनों का प्रोडक्ट लोगे, मतलब मल्टीप्लिकेशन लोगे। ओके, ये बीच में मैंने डॉट लिखा है, सिंपल है। अभी थर्ड पॉइंट है कि बार कब देना है। तो SOP में आप 0 पे बार दोगे, ए बार, ओके, और POS में आप 1 पे बार दोगे, उल्टा है। ओके, इसका Example देती हूँ मैं आपको एक। अगर हमारे टर्म्स है 0 0 0 1, ओके, तो SOP में 0 पे बार देना है, तो यहाँ पे 0 0 मतलब ए बार बी बार आ गया, और यहाँ पे सिर्फ ए पे बार आ जाएगा, तो ये हो जाएगा ए बार बी। ओके, फिर यहाँ पे POS में आपने पहले POS के फॉर्मेट में लिख लिया, पहले सम की है और फिर प्रोडक्ट किया है। अब ये फर्स्ट टर्म है 0 0, तो 0 पे हम बार नहीं देते, तो ये सिंपल मैं लिखूंगी ए प्लस बी। अभी सेकेंड टर्म है 0 1, तो हम यहाँ पे 1 पे बार देंगे क्योंकि ये POS है, तो ये आ जाएगा ए प्लस बी बार। तो ये सेम जो टर्म्स है वो दोनों में SOP में और POS में कैसे डिफरेंटली रिप्रेजेंट हो रहे हैं वो आप देखो। ओके, अब हम ट्रूथ टेबल से देखते हैं। Express F in sum of products form. F मतलब ये वाली चीज़। SOP कब लिखा जाता है? जब एफ वन हो। सो एफ यहाँ पे तीन जगहों पे वन है। ओके, तो हम ये तीन पॉसिबिलिटीज ही कंसिडर करेंगे। तो एफ पहले कहाँ पे वन है? ज़ीरो वन पे, तो मैंने वो यहाँ पे लिख लिया। फिर वन ज़ीरो पे वन है और वन वन पे वन है। सो ये तीनों टर्म्स मैंने यहाँ पे लिख लिए। तो इन टर्म्स को मैं जस्ट लिटरल्स के टर्म्स में एक्सप्रेस करूंगी, मतलब वेरिएबल के टर्म्स में एक्सप्रेस करूंगी। तो हम ज़ीरो पे बार देते हैं, अभी हमने देखा था, तो ये हो जाएगा ए बार बी, फिर वन ज़ीरो हो जाएगा ए बी बार, और यहाँ पे एक भी बार ज़ीरो नहीं है तो वो हो जाएगा ए बी। ओके, तो ट्रूथ टेबल से आप जहाँ जहाँ पे वन है वो लेके आप ऐसे फंक्शन लिख सकते हो SOP फॉर्मेट में। Okay, now I am trying to explain कि मीन टर्म्स क्या होती है। ओके, SOP में हमें मीन टर्म्स मिलती है। तो मैंने यहाँ पे M zero to M three लिखा है, तो ज़ीरो ज़ीरो हो गया मेरा एम ज़ीरो, ज़ीरो वन है मेरा एम वन, वन ज़ीरो है मेरा एम टू और वन वन है मेरा एम थ्री। ओके, तो इसमें से हमारा फंक्शन कहाँ पे वन है? एम वन, एम टू और एम थ्री पे। तो मैंने इन टर्म्स को सिर्फ रिप्लेस किया है एम वन, एम टू और एम थ्री से। एम ज़ीरो से हमारा कुछ कनेक्शन नहीं है क्योंकि वो एफ ज़ीरो है। तो ये जो एम वन है ज़ीरो वन वो करस्पॉन्ड करता है वन से, तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली वन लिख सकती हूँ। सो ये जो वन टू थ्री टर्म्स है उनका समेशन हम ले रहे हैं। ओके, ये हम सम ले रहे हैं, तो मैं सम के फॉर्मेट में भी लिख सकती हूँ ऐसे। तो मेरे ब्रैकेट में वो सारे टर्म्स आ जाएंगे जिसपे मेरा फंक्शन वन है। इसको बोलते हैं मीन टर्म्स, ओके, जो कि SOP में होता है। अभी ये जो हमें मिला था ट्रूथ टेबल से, हमने ये जो निकाला था उसको बोलते हैं स्टैंडर्ड और कैनोनिकल फॉर्म। अभी स्टैंडर्ड और कैनोनिकल फॉर्म में जो आपके फंक्शन के वेरिएबल्स है वो सारे आ जाते हैं। मतलब आपके फंक्शन में अगर ए और बी है, ओके, तो हर टर्म में ए और बी प्रेजेंट होंगे, उसको बोलते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म। ओके, मतलब अगर मेरा फंक्शन ए बी सी का बना है तो मेरे हर एक टर्म में ए बी सी होना चाहिए, कुछ तो कॉम्बिनेशन होना चाहिए ए बी सी का। ओके, तो उसको बोलूँगी मैं स्टैंडर्ड और कैनोनिकल फॉर्म। अगर मेरा ऐसा कुछ आ जाता तो ये मेरा स्टैंडर्ड फॉर्म मतलब कैनोनिकल फॉर्म नहीं है, क्योंकि इसमें बी मिसिंग है, बी नहीं है इसमें। ओके, अभी इस वाले को मैं थोड़ा सिंप्लीफाई कर रही हूँ। ओके, इसमें से ये ए हमें कॉमन दिख रहा है। ओके, तो ये ए मैं बाहर निकालती हूँ, तो ए बार बी मैंने वैसे का वैसा लिखा और ए बाहर निकाला तो अंदर बी बार प्लस बी बच गया, और ये पता है हमें इसकी वैल्यू होती है वन। तो अभी इसको हम लिखेंगे A bar B plus A. Okay, तो आपको boolean algebra के लॉज पता होंगे, तो हम ये वाला जो ए बार है वो निग्लेक्ट करते हैं। ओके, तो इस टर्म से ये जो ए बार है वो हटा दो तो आपको मिल जाएगा बी प्लस ए।
तो ये बड़े इक्वेशन से हमने ये सिंप्लीफाई करके छोटा इक्वेशन निकाला जिसको हम बोलते हैं मिनिमल SOP form. तो मिनिमल SOP form में इट्स नॉट नेसेसरी कि आपके हर एक टर्म में हर एक वेरिएबल प्रेजेंट हो। ओके, बट इन स्टैंडर्ड और canonical form every literal will be present in every term of your SOP form. Okay, अभी हम POS देखते हैं। ओके, अभी ये आपको दो मिनट में समझ में आ जाएगा। सिर्फ इतना फर्क है कि जहाँ पे जीरो है एफ वहाँ पे ही हम POS का फंक्शन लिखेंगे। सो मेरी फर्स्ट टर्म आ गई जीरो जीरो, फिर यहाँ पे फंक्शन जीरो है वन जीरो पे, तो मैंने यहाँ पे वन जीरो लिखा है। तो यहाँ पे जीरो जीरो का क्या आएगा, ए प्लस बी। हम बार कब देते हैं, वन पे बार देते हैं, तो यहाँ पे वन है तो यहाँ पे ए पे बार दिया है मैंने। ओके, सिंपल। तो ये भी स्टैंडर्ड POS है, जो हमने ऊपर कंसेप्ट देखी वो ही एप्लीकेबल है POS के लिए भी। और इसमें जो टर्म्स आते हैं उसको बोलते हैं मैक्स टर्म्स। ओके, और उसको कैसे रिप्रेजेंट करना होता है, पाई कैपिटल एम और उस ब्रैकेट के अंदर सारे मैक्स टर्म्स आ जाते हैं। ओके, तो यहाँ पे हमारा फंक्शन कहाँ पे जीरो था, एम जीरो और एम टू पे, तो मैंने यहाँ पे अंदर ब्रैकेट के एम जीरो और एम टू लिखा है। ओके, तो SOP पे हमें मिलते हैं मिन टर्म्स और POS में हमें मिलते हैं मैक्स टर्म्स। मीन टर्म्स को हम समेशन एम से रिप्रेजेंट करते हैं और मैक्स टर्म्स को हम पाई एम से रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, आपको भी एग्जाम्पल देखने के बाद क्लियर हो जाएगा। तो ये है question, represent expand this function in SOP and POS and find mean terms and max terms. तो हमें क्या दिया है, A bar plus B bar. तो मैं यहाँ पे ये लिख लेती हूँ। तो आपको अगर स्टैंडर्ड SOP बनाना है तो हर टर्म में हर एक लिटरल होना चाहिए। तो यहाँ पे दो वेरिएबल्स है, दो लिटरल्स है, बट ये जो फंक्शन है उसमें पहली टर्म में बी मिसिंग है और सेकेंड टर्म में ए मिसिंग है। ओके, तो हम क्या करेंगे, पहले टर्म में बी मिसिंग है तो उसको बी प्लस बी बार से मल्टीप्लाई कर दो। वैसे ही बी बार को आपको वन से मल्टीप्लाई करना है, मतलब ए लाना है उसमें, so A plus A bar से मल्टीप्लाई करना है। ओके, ये हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें हर एक टर्म में ए और बी चाहिए जो कि यहाँ पे नहीं है, उसके बिना हमारा SOP बनेगा नहीं। अभी ये ब्रैकेट ओपन करो, ये मल्टीप्लाई करो इन दोनों को, तो ये हो जाता है A bar B plus A bar B bar. Okay, फिर ये ब्रैकेट ओपन करो, इनको मल्टीप्लाई करो, तो ये हो जाता है B bar A plus B bar A bar. अभी इसमें से ये जो दो टर्म्स है वो डुप्लीकेट है, तो मैं ये एक टर्म हटा दे रही हूँ। फिर ए बार बी बार वैसे का वैसा नीचे लिखा, ये भी वैसे का वैसा नीचे लिखा, इसको सिर्फ रीअरेंज करके नीचे लिखा है। Okay, A bar B is nothing but zero one. SOP में हम बार कब लगाते हैं, जीरो पे बार लगाते हैं और वन पे बार नहीं लगाते। Okay, so A bar B हो गया zero one, A bar B bar हो गया जीरो जीरो, ए बी बार हो गया वन जीरो, सिंपल। तो जीरो वन क्या है, एम वन, जीरो जीरो है एम जीरो, वन जीरो है एम टू। ओके, तो ये हमारे मीन टर्म्स आ गए, तो वो मैंने सिर्फ ब्रैकेट में यहाँ पे लिखा है। ओके, ये है हमारे मीन टर्म्स और ये था हमारा SOP फॉर्मेट। अभी हाफ क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व हो गया है। इजीली POS मिल जाएगा क्योंकि जो इसमें नहीं है वो है आपका मैक्स टर्म। तो अभी मैक्स टर्म्स फाइंड करने के लिए आपको क्या करना है, मतलब एग्जाम्पल अगर आपके तीन वेरिएबल्स है, ओके, सो जीरो टू सेवन है, अगर आपके मीन टर्म्स है वन टू थ्री फाइव, तो आपके मैक्स टर्म्स क्या हो जाएंगे, ज़ीरो इसमें नहीं है तो ज़ीरो आपका मैक्स टर्म हो गया। फिर इसमें फोर नहीं है, सिक्स नहीं है और सेवन नहीं है। ओके, तो जो भी इसमें नहीं है वो आपका मैक्स टर्म है। तो आपके मैक्स टर्म्स दो मिनट में आ जाते हैं। ओके, सो यहाँ पे एम थ्री मिसिंग है, मतलब वन वन मिसिंग है, तो वो आपका मैक्स टर्म हो गया। और वन वन को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, A bar plus B bar. Okay, क्योंकि ये पी ओ एस है और पी ओ एस में हम वन पे बार देते हैं और ज़ीरो पे बार नहीं देते हैं। ओके, तो ऐसे आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है एग्जाम में। SOP से स्टार्ट करो, मीन टर्म्स निकालो, फिर मैक्स टर्म्स इजीली आ जाएंगे और फिर मैक्स टर्म से आपको पीओएस का इक्वेशन लिखना है। Okay, we will solve more advance numericals in next video, but I hope आपकी कंसेप्ट अभी पूरी क्लियर हो गई है। Okay, so that's all for this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करो, मेरी पूरी PLAYLIST अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो और इस चैनल को subscribe करो। Thank you.